Jagat News 24 में आपका स्वागत है। यूपी झांसी के प्रेमनगर थाना क्षेत्र के बिजौली में रुपयों के लेन देन का विवाद खूनी संघर्ष में तब्दील हो गया। इस विवाद में मां और बेटे की कुल्हाड़ी से हत्या कर दी गई। घटना की सूचना पर SSP Shivri Meena, SP city Vivek Tripathi सहित अन्य अधिकारी व भारी तादाद में पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार बिजौली के बजरंग नगर निवासी चंदन सिंह का बबीना थाना क्षेत्र के घिसोली निवासी एक व्यक्ति से रुपयों के लेन देन को लेकर विवाद चला आ रहा है। बताया गया कि उक्त व्यक्ति ने चंदन सिंह के खाते से फर्जी ढंग से लगभग पौने दो लाख रुपए निकाल लिए थे। यह मुकदमा ग्वालियर में चल रहा है। इसी मुकदमे को वापस लेने व राजीनामा आदि को लेकर चंदन सिंह पर दबाव बनाया जा रहा था। आज उक्त व्यक्ति गांव पहुंचा और विवाद करने लगा। आवेश में आकर उसने कुल्हाड़ी से चंदन पर हमला बोल दिया। बचाने दौड़ी चंदन की 80 वर्षीय मां कलावती पर भी हमला कर दिया। दोनों लहूलुहान होकर गिर पड़े और उक्त व्यक्ति भाग गया। चीख पुकार सुनकर दौड़े लोगों ने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को मेडिकल कॉलेज भिजवाया, जहां मां बेटे की मौत हो गई। घटना का जायजा लेने एसएसपी, एसपी सिटी, सीओ सदर सहित अन्य अधिकारी पहुंच गए। हत्यारोपी की गिरफ्तारी के लिए टीमें गठित कर दी गई हैं। घटना से इलाके में हड़कंप मचा है। सुनील जैन की खास रिपोर्ट।
क्या मामला है क्या घटना?
प्रेमनगर थाना क्षेत्र में एक घर में माँ और बेटे को उनके एक रिश्तेदार के द्वारा झगड़े के दौरान घायल कर दिया गया। पुलिस को जैसे ही सूचना मिली, तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची। जो घायल थे उन्हें हॉस्पिटलाइज किया गया। अभी डॉक्टरों ने चेकअप करके बताया है कि उनकी मृत्यु हो चुकी है। जो आरोपी है वो उनका रिश्तेदार है। आपस में कुछ झगड़ा हुआ है, उसी झगड़े को लेके ये।